Hello friends, welcome to our YouTube channel. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे वीडियोस का अपडेट मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इसी के साथ आज का अपना ये वीडियो। तो हमारा वीडियो है GS Test Paper 194 और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, Smithsonian agreement 1971 is related to. तो एक एग्रीमेंट हुआ था 1971 में जिसका नाम था स्मिथसोनियन। तो ये किस चीज़ से जुड़ा हुआ है, मतलब, अ, क्या ये एग्रीमेंट है आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है B, an international system of fixed exchange rate without the backing of silver और गोल्ड। यानी एक, अ, विश्वस्तरीय, अ, जो कहते हैं कि मुद्रा, अ, चेंज करने की जो फैसिलिटी है उसमें बिना किसी, अ, चांदी या सोने के जो एक्सचेंज होता है उसके लिए ये एग्रीमेंट 1971 में हुआ था। तो चलिए बढ़ते हैं इसी के साथ अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 2, Which of the following were the main components or features of the extremist programs of action? तो इनमें से कौन सा मुख्य एक, अ, कह सकते हैं बिंदु थी, एक मुख्य कार्य था जो कि एक्सट्रीमिस्ट प्रोग्राम्स ऑफ एक्शन में शामिल था। आपका ऑप्शन पहला है इकोनॉमिक बॉयकॉट, सेकंड है नॉन कोऑपरेशन, थर्ड है advocating for a national scheme of education और फोर्थ है प्रमोशन ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी। तो इसका सही आंसर है डी, 1 2 3 एंड 4, यानी कि सारे ही स्टेटमेंट सही हैं। तो चलिए बढ़ते हैं इसी के साथ अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 3, consider the following condition. तो, अ, पांच कंडीशन दे रखे, उसके नीचे स्टेटमेंट है, आपको बताना कौन सा सही है। पहला है हाई रिलेटिव ह्यूमिडिटी, सेकंड है ओवरकास्ट स्काई, थर्ड है हाई स्पीड विंड, फोर्थ है लॉन्ग कोल्ड नाइट्स और फिफ्थ है temperature is above freezing point. Which of the following ideal और necessary condition for dew formation? तो जो ओस की बूंदें बनती हैं उसके लिए कौन सी कंडीशन, कौन सी ऐसी, अ, चीज़ है जो ज़रूरी है, मतलब ऊपर दिए गए स्टेटमेंट में से, जिससे ड्यू फॉर्मेशन यानी कि ओस की बूंदें बनती हैं। तो उसका सही आंसर है डी, 1, 4 एंड 5, यानी हाई रिलेटिव ह्यूमिडिटी होनी चाहिए, लॉन्ग कोल्ड नाइट्स होनी चाहिए और temperature is above freezing point होना चाहिए, क्योंकि अगर, अ, बिलो फ्रीजिंग पॉइंट होगा तो फिर ऑब्वियसली है कि वो, अ, ड्यू नहीं बन पाएगा, वो फिर, अ, आइस बॉल्स कह सकते हैं बन जाएंगे या आइस क्रिस्टल बोल सकते हैं, आइस क्रिस्टल बन जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं एक साथ अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 4, Consider the following practices. पहला है बीजा, बीजामृता, सेकंड है जीवामृता, थर्ड है मल्चिंग और फोर्थ है वह पासा। Which of the practices given above are important part of zero budget natural farming? तो ऊपर दिए गए चार ऑप्शन है, क्यों, कौन सा इसमें से जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग से जुड़ा हुआ है आपको बताना है। तो उसका सही आंसर है D, one two three and four, यानी कि चारों ही statement zero budget natural farming से जुड़ा हुआ है। तो चलिए बढ़ते हैं इसके साथ अपना अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number five, TRAFFIC, the wild life trade monitoring network is a strategic alliance of. तो ट्रैफिक जो एक, अ, wild, wild life trade monitoring है, यानी कि जीव जंतु जो बेचे खरीदे जाते हैं तो उसको मॉनिटर करता है। अ, तो ये किससे जुड़ा हुआ है आपको बताना है, यानी कौन सी संस्था का अलायंस है। आपका ऑप्शन पहला है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, सेकंड है आई यू सी एन और थर्ड है यू एन ई पी। तो इसका सही आंसर है A, one and two only, यानी कि I U C N, uh, sorry, uh, W W F और आई यू सी एन। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number six, consider the following features about an Indian painting. Indian painting के संदर्भ में तीन फीचर्स दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा सही है। पहला है traditionally done by a women folk on a mud wall, it is it is now also painted on cloth, handmade paper and canvas. तो इसको, अ, बरसों से, अ, वुमेन्स द्वारा, औरतों द्वारा इसको, जो मड वॉल्स होती हैं यानी मिट्टी के दीवार होते हैं उन पर बनाए जाते हैं, लेकिन अब कपड़े, हैंडमेड पेपर या कैनवास पर भी बनाए जाने लगे हैं। सेकंड है its main theme revolves around Hindu deities. तो इसका जो मेन थीम है, जो मेन, अ, जो आकर्षण है वो यही है कि हिंदू, अ, मतलब जो भी देवी देवता है उन्हीं के अराउंड पेंटिंग्स बना, बनते हैं, यानी कि उन्हीं से जुड़े चित्रकलाएं बनती हैं। थर्ड है generally empty spaces are filled with the various motif, और जो उसमें खाली जगह होते हैं तो उसमें अलग अलग चीज़ों से उनको भर दिए जाते हैं। Which of the following painting is characterised by the above mentioned features. तो नीचे, अ, चार पेंटिंग्स के नाम दे रखे हैं, जैसे कांगड़ा, मिथिला, कलमकारी, वर्ली। तो कौन सा इनमें से पेंटिंग की, किस पेंटिंग की ये ऊपर जो दिए गए स्टेटमेंट है ये व्याख्या करता है, यानी किस पेंटिंग का फीचर्स है बेसिकली ये बताना है। तो उसका सही आंसर है B, Mithila painting. Mithila painting की ये, अ, टोटल मतलब जो भी ये फीचर्स दिए हैं, इनके जो थीम्स हैं वो ज़्यादातर कृष्ण, रामा, शिव, दुर्गा, लक्ष्मी और सरस्वती की रहती हैं। इनके अलावा अगर नेचुरल थीम की बात करें तो जैसे, अ, सूरज हुआ, चाँद है, और प्लांट्स की बात करें तो तुलसी। तो यही इनके मेन थीम्स है बेसिकली पेंटिंग के। तो चलिए बढ़ते हैं इसी के साथ अपना अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number seven.
With reference to the contingency fund of India consider the following statement. तो कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया के संदर्भ में दो, दो स्टेटमेंट दे रखे हैं आपको, सॉरी तीन स्टेटमेंट है, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला it is mentioned in the constitution of India, यानी कि भारतीय संविधान में इसका, इसका उल्लेख किया गया है। सेकंड है it is placed at the disposal of the president of India, यानी इसका जो भी पैसा होगा वो, अ, प्रेसिडेंट की मर्जी से ही होगा। थर्ड है prior parliamentary approval is required for the withdrawal of the fund from it, और आपको इस, इस कंटिजेंसी फंड से पैसे निकालने के लिए आपको पार्लियामेंट के प्रायर अप्रूवल यानी पैसा निकालने से पहले आपको परमिशन लेना पड़ेगा। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा statement contingency fund of India के संदर्भ में सही है। तो उसका सही आंसर है बी वन एंड टू ओनली, यानी कि पहला और दूसरा सही है, थर्ड गलत है। बेसिकली कंटिजेंसी फंड जरूरत के, अ, टाइम के होते हैं तो उसमें पार्लियामेंट्री के अप्रूवल की जरूरत नहीं होती है। तो चलिए बढ़ते हैं इसी के साथ अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number eight, the Sundarbans in India is recognised as. जो इंडिया में जो सुंदरबन है उसको किस तरह से, अ, माना गया आपको बताना है। आपका ऑप्शन पहला है बायोस्फीयर रिजर्व के तौर पे, सेकंड है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के तौर पे, थर्ड है रामसर वेटलैंड साइट के तौर पे। तो इसका सही आंसर है A one two and three, यानी कि तीनों ही, अ, अ, जो, अ, कह सकते हैं कि स्टेटस है वो सुंदरबन को मिला हुआ है। तो चलिए बढ़ते हैं इसी के साथ अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number nine, who among the following have has और have president of the Indian National Congress thrice. तो तीन नाम दिए रखे दिए हुए हैं, आपको बताना कौन इंडियन नेशनल कांग्रेस का तीन बार अध्यक्ष बना है। आपका ऑप्शन पहला है दादा भाई नौरोजी, सेकंड है जवाहरलाल नेहरू, थर्ड है सुभाष चंद्र नेहरू, सॉरी सुभाष चंद्र बोस है, अ, ये थोड़ा सा गलत हो गया, आप उसको करेक्ट कर लीजिएगा। तो इसका सही आंसर है बी वन एंड टू ओनली, यानी कि दादा भाई नौरोजी और जवाहरलाल नेहरू ही सिर्फ ऐसे व्यक्ति हैं जो तीन बार बने हैं। वहीं सुभाष चंद्र बोस, अ, बेसिकली जीते तो दो बार थे लेकिन बने एक बार थे, सेकंड टाइम उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। जो, अ, उस समय पट्टाभी सीतारमैया थे, तो उनके चूंकि वो, अ, गांधी जी के फेवरेट थे तो इसलिए उन्होंने उनके लिए पद के लिए, अ, पद का इस्तीफा दे दिया था। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले और आखिरी क्वेश्चन की तरफ। Question number ten, With reference to the ancient Indian history, arrange the emergence of pottery culture in a chronological order. अगर हम, अ, अपने भारतीय इतिहास की बात करें तो उसके सा-, उसके संदर्भ में तीन स्टेटमेंट है। बेसिकली पॉटरीज दे रखे हैं जो उस समय पॉट्स बनती थी, उसको आपको अरेंज करना है कि सबसे पहले कौन था फिर बाद में कौन है, मतलब ऐसे करके। पहला है पेंटेड ग्रे वेयर यानी पीजीडब्ल्यू, सेकंड है northern black polished ware that is NBPW, C, uh, third है हमारा black and red ware that is BRW.
तो उसका सही आंसर है सी थ्री वन टू, यानी सबसे पहले ब्लैक एंड रेड वेयर आता है, फिर आता है आपका पेंटेड ग्रे वेयर और तब हमारा लास्ट में आता है नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर। तो इसी के साथ आज का हमारा वीडियो समाप्त होता है, लेकिन जाने से पहले हम आपको हमारा लास्ट वीडियो यानी जीएस Test Paper जो 193 था उसका जो क्वेश्चन ऑफ द डे था उसका आपको आंसर बता देते हैं। तो क्वेश्चन ऑफ द डे था हमारा, in medicine magnetic resonance imaging that is MRI involves use of. तो एमआरआई में क्या इस्तेमाल होता है आपको बताना था, उसका सही आंसर है A magnetic field produce within the human body, यानी, अ, जो इंसानी शरीर है उसके अंदर जो भी मैग्नेटिक फील्ड बनता है तो उसी का इस्तेमाल करके ये किया जाता है। तो चलिए इसी के साथ, अ, जाने से पहले आज का यानी GS Test Paper 194 का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो आपको बता देते हैं। With reference to the art and archaeological history of India, which among the following was built earliest? अगर भारतीय, अ, आर्ट एंड आर्कियोलॉजी की बात करें तो कौन सा बिल्डिंग सबसे पहले बना था आपको बताना है। आपका ऑप्शन है A the temple at Aihole Badami and Pattadakal, second है होयसला टेम्पल हेलिबर्ट, थर्ड है कात्या, अ, काकतीयन टेम्पल वारंगल और फोर्थ है सन टेम्पल कोणार्क। तो फ्रेंड्स इसी के साथ आज का हमारा वीडियो समाप्त होता है। जाने से पहले अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर जरूर दें। तब तक के लिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you for watching and bye bye.